Hello students, you are welcome in ABC channel. Today we will learn how to find the square roots of any number. आज हम सीखेंगे कि किसी नंबर का square root कैसे निकालते हैं, वो भी लॉन्ग division method से। एक तो फैक्टर से हम लोग निकाल सकते हैं प्राइम फैक्टर्स के अकॉर्डिंग कि किसी नंबर का square root क्या होना चाहिए, लेकिन आज जो हम सीखने वाले हैं वो सीखने वाले हैं कि लॉन्ग division method से हम लोग कैसे किसी नंबर का square root निकाल सकते हैं। Now let's start. सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि किसी भी नंबर का square root निकालने के लिए हमको क्या करना होगा, one square equal one, two square equal four, means nine squares तक हमको सारे स्क्वायर्स लिख लेने हैं। इसकी हेल्प से हम क्या करेंगे, आसानी से बहुत सिंपल वे से हम लोग सीख लेंगे कि आखिर कैसे लॉन्ग division method से हम किसी नंबर का square root निकाल सकते हैं। चलिए सबसे पहले हम लोग एक नंबर ले लेते हैं। वो नंबर जो हमारा है वो है seven three nine six, means seven thousand three hundred and ninety six. तो जब हम इसका square root निकालेंगे तो हमें क्या करना होता है, सबसे पहले जो नंबर गिवन है हम उसको लिखते हैं, जैसे सेवन थ्री नाइन सिक्स हमने यहाँ पे लिख लिया। अब क्या करते हैं, ये डिवाइड जो हम रूल है उसी को हम फॉलो करते हैं, लेकिन डिवाइड रूल में क्या होता है कि हम एक नंबर को लेके चलते हैं, एक नंबर से हम डिवाइड करते हैं, अगर वो नहीं होता तो हम दूसरा एक पेयर बनाते हैं तब जाके डिवाइड करते हैं। लेकिन इसमें एक कंडीशन अप्लाई होती है कि हमको सबसे पहले पेयर बना लेने होते हैं, और वो भी राइट हैंड साइड से। जैसे कि 96 का एक पेयर बना, 73 का दूसरा पेयर बना। अब हमको ये देखना है, जो हमारा division method है उसमें हमें ये देखना है कि जो 73 है, जो पेयर है, हम पेयर को ही लेते हैं, इसमें ध्यान रखिएगा, हम वन नंबर को नहीं लेंगे, सेवन को नहीं लेंगे कि हम सेवन को किसी नंबर से डिवाइड करें, ऐसा नहीं होता। 73 है पेयर, तो हम पेयर को देखेंगे कि आखिर 73 किसके स्क्वायर के आसपास आता है। तो यहाँ हम देखेंगे कि 73 8 स्क्वायर 64 है, 9 स्क्वायर 81 है, यानी कि जो 73 है वो 64 और 81 के आसपास कहीं ना कहीं होगा। तो डिवीजन रूल में ये होता है कि हम जब किसी नंबर को डिवाइड करते हैं डिवाइड करते टाइम जो वैल्यू आती है या तो वो वैल्यू सेम वही नंबर आए या उस नंबर से हम लेस लेते हैं जब जाके डिवाइड करते हैं। अब जैसे 73 है तो हमें ये देखना है कि 73 के आसपास किस स्क्वायर का ये डिजिट आती है 73। तो यहाँ हम देखेंगे 8 स्क्वायर 64 है और 9 स्क्वायर 81 है, तो 81 तो 73 से ज्यादा हो गया, तो हम 9 से तो इसको डिवाइड कर नहीं सकते 9 स्क्वायर से। हम क्या करेंगे, इसको 8 से डिवाइड करेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे 8, 8 से जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा एट एट ज़ा सिक्सटी फोर। अब हमें क्या करना है, जब 73 में से जब 64 को माइनस होगा तो हमारा रिमाइंडर जो आएगा 9 आएगा। अब मोस्टली हम लोग जब डिवाइड करते हैं तो वन नंबर को हम लोग नीचे साथ लिख लेते हैं, लेकिन Square Root में कभी भी क्या होता है कि जो हमेशा पेयर होता है उसको हम हमेशा हमेशा एक साथ लिखते हैं। ऐसा नहीं है कि हमने 9 लिख लिया और हम इसको डिवाइड कर दें, ऐसा नहीं होता है। हमने पेयर लिख लिया, उसके बाद दूसरी स्टेप आती है कि जितनी बार हमने इसको डिवाइड किया है सेम उसी नंबर को हम इसमें प्लस कर लेते हैं, तो ये हो जाता है, जैसे 8 है तो 8 टाइम हमने इसको प्लस किया तो ये हो जाएगा 16। ठीक है, जितनी बार डिवाइड होगा उतनी नंबर प्लस होता चलेगा। अब हमको ये देखना है कि हमें 16 से इसको डिवाइड करना है 996 को, लेकिन अब हमें से ये देखना है कि 16 के आसपास 99 कहाँ पे आता है। तो 16 सिक्सा जो होता है वो 96 होता है। तो हम क्या कर लेंगे, इसको 6 टाइम्स फिर से, यानी 6 जब इसको डिवाइड करेंगे, हम एक 6 बढ़ाएंगे यहाँ पे, तो ये 166 हो जाता है, 166 हो जाता है। तो हम इसको जब डिवाइड करेंगे तो यहाँ हो जाएगा सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, थ्री कैरी, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स और थ्री थर्टी नाइन, फिर से 3 कैरी हो गया और सिक्स वन जा सिक्स और थ्री नाइन, यानी कि ये कंप्लीटली ये डिवाइड हो गया, कट हो गया। ठीक है, यानी कि इसका जो Square Root निकलेगा 7396 का, इसका जो आंसर आएगा वो कितना आएगा 86, यानी कि इसका जो Square Root निकलेगा वो कितना निकलेगा 86। चलिए एक दूसरा नंबर है वो हम लेके चलते हैं, उसमें सीखते हैं क्या करते हैं। जैसे कि नंबर है 17,424। अब इसका हम लोग निकालेंगे Square Root कैसे निकलेगा, तो सेम वही कंडीशन अप्लाई होगी। जैसे कि हमने क्या किया, ये नंबर ले लिया, हमने ये नंबर ले लिया 17,424।
ठीक है, अब हमें क्या करना है, सेम वही कंडीशन अप्लाई करनी है। हमको यहाँ इनका पेयर बनाना है राइट हैंड साइड से, हमेशा पेयर राइट हैंड साइड से बनता है। तो यहाँ पे दो पेयर बने हमारे 24 का और एक 74 का। अब हमारे पास जो नंबर रहा वो 1 सेपरेट है। अब देखिए, जैसे हम लोग सब लोग जानते हैं कि 1 का स्क्वायर 1 होता है, यानी कि ये नंबर जो डिवाइड होगा ये 1 टाइम इसका डिवाइड होगा, 1 1 जा 1, ये कंप्लीटली हुआ। हमने इसको नीचे किया। अब ये क्या होगा, हमने पेयर हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं। अभी बताया था मैंने पेयर लिखते हैं, तो 74 हम लोगों ने पेयर लिखा। अब एक चीज और मैंने बताई थी जो नेक्स्ट स्टेप होती है कि जितने नंबर से ये डिवाइड रहता है उस नंबर को हम प्लस कर लेते हैं। तो 1 और 1 हो गया 2, यहाँ पे 2 हो जाएगा। अब 2 करने के बाद हमें ये देखना है कि 74, और 74 के लिए हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे हम 2 से तो डिवाइड हम कर नहीं सकते, हम क्या करते हैं एक नंबर ऐड करते हैं। अगर हम यहाँ 1 लिखते हैं तो ये 21 हो जाएगा, 21 हो जाएगा तो 1 से ही करेंगे तब भी कम ही रहेगा काफी। और फिर अगर यहाँ 2 लिख देते हैं तो 22 और 2 है तो 2 से ही मल्टीप्लाई होता है तो 22 2 या 44 जब कम हो जाएगा। हम यहाँ पे लिखेंगे 3, क्योंकि 23 3 जा जो होता है वो कितना होता है 69 यहाँ पे। और कितनी टाइम हमने इसको डिवाइड किया है, 3 टाइम्स, तो 3 हमने यहाँ पे भी लिख दिया। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे जो आपका रिमाइंडर बचेगा वो 5 बचेगा, 5 होगा, 5 होगा तो हम आगे वाला जो पेयर है हम उसको भी लिख लेते हैं, जैसे 24 पेयर है हमने वो भी 24 भी लिख लिया, पेयर लिख लिया। अब ये क्या है, नेक्स्ट स्टेप क्या होती है कि जितनी बार हमने डिवाइड किया है उसको हम प्लस कर लेते हैं, तो 23 और 3 जो हो गया वो कितना हो गया 26। इसको करने के बाद हम लोग अब क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप, और 26, 26 हम देखेंगे कि 52 कट सकता है या नहीं कट सकता, कितने टाइम्स कट सकता है, तो ये 2 टाइम्स कट जाएगा। कितने टाइम्स, 2 टाइम्स। तो हम इसको 2 से डिवाइड करेंगे, यहाँ पे 2 से डिवाइड करेंगे तो हम यहाँ लिखते हैं क्वेश्चन जो होता है, तो 2 से डिवाइड करेंगे तो 2 2 जा 4, 2 6 जा 12, 1 कैरी, 2 2 जा 4 और 1 5, तो यहाँ पे ये कंप्लीटली डिवाइड हो गया। यानी कि जो इसका Square Root निकलेगा 17,424 का जो Square Root निकल के आएगा वो हमारा निकल के आएगा 132। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thank you.